नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस। आप सभी को तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। अब चले बढ़ते हैं सुर्खियों की ओर। आज झांकी में दिखेगा नशा मुक्त Bihar. Bihar में मिले कोविड 19 के 2000 से ज्यादा मामले। Bihar बोर्ड कक्षा ग्यारहवीं में नामांकन की लास्ट डेट बढ़ी आगे। Bihar के गुंजन की अद्भुत कला देख जजेस के उड़े होश। शेफाली वर्मा आईसीसी टी ट्वेंटी बल्लेबाजी रैंकिंग में पहुंची शीर्ष पर। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज गांधी मैदान में झांकी में दिखेगा नशा मुक्त Bihar. आज Bihar समेत देश भर में गणतंत्र दिवस की धूम देखने को मिलने वाली है। हालांकि कोरोना की तीसरी लहर के कारण किसी बड़े कार्यक्रम का आयोजन तो नहीं होगा, लेकिन आज गांधी मैदान में छोटे छोटे कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। हालांकि गणतंत्र दिवस पर होने वाले मुख्य कार्यक्रमों से पहले patna के गांधी मैदान के सभी गेट बंद कर दिए गए थे, जिसके बाद ही आज सुबह गेट खोले जाएंगे। समारोह में सिर्फ पास धारकों को ही शामिल होने की अनुमति होगी। इसके अलावा गणतंत्र दिवस पर इस बार मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग द्वारा नशा मुक्त Bihar की झांकी दिखाई जाएगी। इसमें सरकार द्वारा चलाए जा रहे समाज सुधार यात्रा भी दिखाए जाएंगे। इसमें बदला Bihar भी नजर आएगा। बैंक ऑफ बड़ौदा ने निकाली रिक्तियां। बैंक ऑफ बड़ौदा ने बिक्री और वितरण पेशेवर के कुल मिलाकर 220 पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास स्नातक और प्रासंगिक कार्य अनुभव होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 14 फरवरी 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.bankofbaroda.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। Bihar पुलिस के कई अधिकारियों और जवानों को मिला राष्ट्रपति पुलिस पदक। आज गणतंत्र दिवस है, वहीं आज से ठीक पहले यानी कि बीते दिन ही Bihar में Bihar पुलिस के लगभग 16 अधिकारियों और जवानों को राष्ट्रपति पुरस्कार पदक देने का ऐलान किया गया, जो कि आज आधिकारिक रूप से सभी को दिया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार गणतंत्र दिवस के मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इन पुलिसकर्मियों को सम्मानित करेंगे। वहीं जिन पुलिस अधिकारियों और जवानों को यह सम्मान मिलने वाला है उसमें ADG Sushil Man Singh Khopde, ADG Sunil Kumar, DIG Vimal Kumar Bisht, अपर पुलिस महानिदेशक सुनील कुमार, डीआईजी राम कुमार समेत अन्य को दिया जाना है। वहीं कई पुलिसकर्मियों को भी पुलिस मेडल से सम्मानित किया जाएगा। Bihar बोर्ड कक्षा ग्यारहवीं में नामांकन की लास्ट डेट बढ़ी आगे। अगर आप भी Bihar बोर्ड से अपनी बारहवीं करने की सोच रहे हैं लेकिन किसी कारणवश अब तक आपने कक्षा ग्यारहवीं के लिए अपना नामांकन ही नहीं भरा है तो आपके लिए एक राहत की खबर सामने आई है। जी हां, आपके पास ग्यारहवीं में नामांकन दर्ज करवाने का एक और मौका है, क्योंकि Bihar विद्यालय परीक्षा समिति patna ने इंटरमीडिएट परीक्षा दो हजार इक्कीस तेईस के तहत कक्षा ग्यारहवीं में एडमिशन की आखिरी तारीख बढ़ा दी है, जिसके तहत Bihar विद्यालय परीक्षा समिति patna ने इंटरमीडिएट परीक्षा दो हजार इक्कीस तेईस के तहत कक्षा ग्यारहवीं में एडमिशन की आखिरी तारीख को बढ़ाते हुए 30 जनवरी 2022 तक कर दिया है। इसके पहले Bihar बोर्ड ने एडमिशन लेने से चूके अभ्यर्थियों के लिए 10 जनवरी तक आवेदन का मौका दिया था। इससे पहले बीएसईबी इंटर एडमिशन की लास्ट डेट 27 दिसंबर 2021 थी। वहीं अब छात्र inter two three dot Bihar board online dot com पर जाकर अपना नामांकन करवा सकते हैं।
एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर छात्रों का दूसरे दिन भी उग्र प्रदर्शन, रेलवे ने दी चेतावनी। एनटीपीसी रिजल्ट में धांधली का आरोप लगाने के साथ ही छात्रों का प्रदर्शन दूसरे दिन भी जारी रहा। रेलवे की ग्रुप डी परीक्षा में किए गए बदलाव के विरोध में मंगलवार को भी छात्रों ने patna, आरा, बक्सर, nawada और बिहार शरीफ आदि कई जगहों पर जमकर हंगामा और प्रदर्शन किया। बिहार शरीफ स्टेशन पर छात्रों के प्रदर्शन के कारण नई दिल्ली जाने वाली श्रमजीवी एक्सप्रेस डेढ़ घंटे तक आउटर सिग्नल पर खड़ी रही। वहीं बक्सर में हावड़ा दिल्ली रेलपथ को जाम रखा गया, जिसके कारण ही कई ट्रेन डाइवर्ट की गई तो कई देरी से चलाई गई। वहीं रेलवे भर्ती परीक्षाओं को लेकर बवाल करने वाले अभ्यर्थियों के लिए रेल मंत्रालय ने चेतावनी जारी की है। रेल मंत्रालय रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से कहा गया है कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने रेलवे संपत्तियों को नुकसान पहुंचाया है, उपद्रव में शामिल रहे हैं, उन्हें रेलवे में नौकरी नहीं मिलेगी। Bihar में मिले कोविड 19 के 2000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर दो हजार तीन सौ बासठ मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या चौदह हजार सात सौ सत्तर पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में बाईस, अरवल में उनतीस, औरंगाबाद में उन्नीस, बांका में अड़तालीस, बेगूसराय में छिहत्तर, भागलपुर में तिरासी, भोजपुर में संतावन, बक्सर में पच्चीस, दरभंगा में अड़सठ, east Champaran में एक सौ उन्नीस, गया में सोलह, गोपालगंज में चौहत्तर, Jamui में सैंतीस, jehanabad में सत्रह, kaimur में पांच, katihar में उनतीस, खगड़िया में उन्नीस, kishanganj में बाईस, lakhisarai में आठ, madhepura में इक्यासी, madhubani में एक सौ एक, munger में चौवालीस, Muzaffarpur में एक सौ बारह, nalanda में सत्रह, nawada में आठ, patna में दो सौ चौरासी, purnea में दो सौ तिरपन, rohtas में सत्ताईस, saharsa में पैंतालीस, samastipur में दो सौ छह, saran में अठहत्तर, shiekhpura में ग्यारह, sheohar में ग्यारह, sitamarhi में पचास, siwan में अड़तीस, supaul में बारह, vaishali में छियानवे, West Champaran में नवासी मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा छब्बीस ऐसे मामलों की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है, जिसके सैंपल दूसरे राज्य के हैं, लेकिन वो Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख पचास हजार एक सौ चौंतीस सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान दो हजार चार सौ बीस मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। आज गांधी मैदान में काम्या मिश्रा करेंगी परेड का नेतृत्व। आज गणतंत्र दिवस के मौके पर गांधी मैदान में छोटे से कार्यक्रम का आयोजन होने वाला है, जिसमें आज कई अद्भुत चीजें भी देखने को मिलने वाली है। वहीं आज Bihar में एक और कारनामा देखने को मिलने वाला है, क्योंकि आज Bihar के ऐतिहासिक गांधी मैदान में होने वाली परेड का नेतृत्व इस साल महिला अधिकारी काम्या मिश्रा कर रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि समारोह में चौदह बटालियन परेड में शामिल हुई है। ऐसे में आज इन सभी चौदह बटालियन का नेतृत्व patna की महिला अधिकारी काम्या मिश्रा कर रही है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि साल दो हजार दो में Bihar की पहली महिला आईपीएस शीला ईरानी ने गणतंत्र दिवस परेड और दो हज़ार तेरह में स्वतंत्रता दिवस परेड के नेतृत्व करने वाली पहली महिला आईपीएस बनी थी। उसके बाद महिला आईपीएस निधि रानी ने गणतंत्र दिवस परेड का नेतृत्व किया था। इस साल भी एक महिला अधिकारी द्वारा परेड का नेतृत्व करना महिलाओं के सम्मान की बात है। Bihar वासियों को अभी ठंड से राहत मिलने की कम है उम्मीद। Bihar में ठंड का सितम जारी है। हालांकि मौसम वैज्ञानिकों की माने तो Bihar वासियों को फिलहाल ठंड से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं बनती दिखाई दे रही है। हालांकि Bihar में पिछले दो दिनों में छाए हुए बादल बुधवार तक छंटने की संभावना जरूर जताई गई है। वहीं अगले कुछ दिनों में आसमान साफ रहने से न्यूनतम तापमान में तीन से पांच डिग्री की गिरावट भी आएगी। पूर्वानुमान के अनुसार अगले चार दिनों में रात के तापमान में धीरे धीरे तीन से पांच डिग्री की कमी आएगी। इससे पहले राज्य के उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में मंगलवार को हल्की से मध्यम बारिश और हल्के से मध्यम कोहरे का पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो प्रदेश में अगले 48 घंटे हल्के से मध्यम बारिश होने के आसार भी हैं। Bihar में राजस्व अधिकारियों को किया जा रहा है ट्रेंड। Bihar सरकार भूमि सुधार एवं राजस्व विभाग के काम को सुचारू रूप से चलाने के लिए इन दिनों अपनी जोर आजमाइश करने में लगी हुई है। यही कारण है कि विभाग में बड़े पैमाने पर नियुक्ति की जा रही है। अब तक चौसठवें बीपीएससी परीक्षा के तहत पांच पदाधिकारियों की नियुक्ति की जा चुकी है। चार सौ नौ अधिकारियों को प्रशिक्षण के बाद जिलों में तैनात भी कर दिया गया है। वहीं राजस्व अधिकारियों के दूसरे बैच को चौबीस जनवरी से प्रशिक्षण शुरू हुआ है, जो कि एक महीने तक चलेगा। उम्मीद है कि ये प्रशिक्षण अगले चौबीस फरवरी तक जारी रहेगा। इस एक महीने के प्रशिक्षण अवधि में राजस्व के विभिन्न विषय, चकबंदी, भू अर्जन, भूमि सर्वेक्षण और विभिन्न एक्ट और रूल्स के बारे में विस्तार से बताया जाएगा। वहीं प्रशिक्षण के आखिरी में इन्हें व्यवहारिक ट्रेनिंग भी दी जाएगी। कक्षा एक से बारहवीं तक में बेटों से आगे निकली बेटियां। कुछ दिनों पहले ही हमने आपको Bihar की बोर्ड परीक्षाओं में बेटों के मुकाबले अधिक बेटियों के शामिल होने की जानकारी दी थी। वहीं आज हम आपको कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक के छात्राओं की संख्या के बारे में बताने जा रहे हैं। एक वक्त था जब Bihar में बेटियों को पढ़ाने के लिए सरकार को एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ता था। उसी का परिणाम है कि आज कक्षा पहली से लेकर बारहवीं तक में छात्राओं की संख्या छात्रों के मुकाबले कहीं ज्यादा अधिक है। यूडाइस रिपोर्ट की माने तो राज्य के सभी जिलों में छात्रों की अपेक्षा अधिक छात्राएं नामांकित है। यूडाइस की दो हजार बीस इक्कीस रिपोर्ट के अनुसार राज्य भर में कक्षा एक से बारहवीं तक की बात करें तो एक करोड़ तिरानवे लाख सड़सठ हजार नौ सौ विद्यार्थी नामांकित है। इनमें छात्रों की संख्या चौरानवे लाख दो हजार चार सौ तीस है। वहीं छात्राएं कुल निन्यानवे लाख पैंसठ हजार चार सौ सत्तर है। हर जिले में नामांकन में बढ़ोतरी हुई है। एडमिट कार्ड गुम हो जाने पर भी छात्र दे सकेंगे इंटर की परीक्षा। अब बस कुछ ही दिनों में छात्र के इंटर की परीक्षा की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में अब छात्रों को बोर्ड की तरफ से एक के बाद एक राहत देने का काम किया जा रहा है। इसी कड़ी में अब ऐसे छात्रों को भी परीक्षा में बिठाए जाने की तैयारी हो रही है जिनका एडमिट कार्ड गुम हो गया है, या अगर एडमिट कार्ड गड़बड़ है तो भी अब छात्र परीक्षा में बैठ सकेंगे। बोर्ड की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार जिन स्टूडेंट्स के एडमिट कार्ड के फोटो में अगर गड़बड़ी हो या किसी अन्य की तस्वीर छपी हो तो छात्रों को पहचान पत्र के साथ परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। छात्र Aadhaar card, PAN card, voter ID, passport, driving licence अथवा फोटोयुक्त बैंक का पासबुक लेकर परीक्षा केंद्र पर आ सकते हैं। उसके बाद पहचान पत्र की छायाप्रति राज्य पत्रित अधिकारी से सत्यापित कराकर परीक्षा केंद्र पर जमा करना होगा। Bihar की गुंजन की अद्भुत कला देख जजेस के उड़े होश। इन दिनों Bihar की प्रतिभा टीवी की दुनिया में एक के बाद एक करतब दिखा रही है। हाल ही में हुनरबाज के मंच पर आकाश के शानदार प्रदर्शन के बाद इंडियाज गॉट टैलेंट नाइन के मंच पर Bihar के एक और लाल ने कमाल कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार बांका जिले के शंभुगंज प्रखंड के दाढ़ी पकरिया गांव के युवक गुंजन शर्मा ने इंडियाज गॉट टैलेंट नाइन के मंच पर परचम लहराकर Bihar का नाम पूरे देश में रोशन किया है। गुंजन ने अस्सी फीट के सिंगल स्टैंड पर एक से बढ़कर एक खतरनाक करतब दिखाए। इतना ही नहीं, इस दौरान ह्यूमन फ्लैग करते हुए पाइप का एक चक्कर भी लगाया, जिसके बाद ही अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी, गीतकार मनोज मुंतशिर और गायक बादशाह ने उनकी कला की खूब सराहना की। सभी जज उनके करतब को देखकर दंग रह गए।
शिक्षा विभाग में बड़े पैमाने पर हुआ तबादला। आईपीएस अधिकारियों के तबादले के बाद बीते दिन शिक्षा विभाग में बड़े पैमाने पर तबादला किया गया, जिसके तहत ही कई जिलों के शिक्षा पदाधिकारियों का स्थानांतरण पदस्थापना किया गया है, जिसके तहत ही Bihar शिक्षा परियोजना परिषद में पदस्थापित सुनैना कुमारी को अगले आदेश तक patna का क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक बनाया गया है। भोजपुर के जिला शिक्षा पदाधिकारी प्रेमचंद्र को मगध का क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक बनाया गया है। विद्यासागर को आरडीडीई munger के पद पर पदस्थापित किया गया है। वहीं शिक्षा विभाग ने एएन कॉलेज patna में स्नातकोत्तर के प्रोफेसर डॉक्टर रेखा कुमारी की उच्च शिक्षा का निदेशक बनाया है। इसी तरह विभाग की तरफ से कई लोगों का तबादला किया गया है। प्रदर्शन कर रहे छात्रों और कोचिंग संस्थानों पर होगा एफआईआर। Bihar में बीते दो दिनों से एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर छात्रों का आक्रोश देखने को मिल रहा है, जिसके कारण patna समेत कई जिलों की रेल सेवाएं बाधित हो गई। वहीं अब प्रदर्शन करने उतरे छात्रों पर मामला दर्ज किए जाने की बात कही जा रही है। इतना ही नहीं, प्रशासन का तो ये भी मानना है कि छात्रों की आग को हवा देने का काम कुछ कोचिंग संस्थानों ने किया है, जिसके बाद अब उन पर भी एफआईआर दर्ज करवाने की तैयारी है। patna के जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की माने तो हम लोग विधि व्यवस्था बनाने की कोशिश लगातार कर रहे हैं। कई कोचिंग संस्थान पर नकेल कसा जा रहा है। patna डीएम ने कहा है कि जो भी छात्रों को आक्रोशित करेगा उस पर कार्रवाई जरूर होगी। Bihar विधान परिषद के लिए भाजपा और जदयू में बन गई बात। उत्तर प्रदेश में जदयू और भाजपा के बीच सीटों के समीकरण नहीं बनने के बीच Bihar में अच्छी खबर सामने आई है। आगामी विधान परिषद चुनाव को लेकर Bihar में जदयू और भाजपा के बीच में सीटों को लेकर बात बनने की बात कही जा रही है। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी की माने तो Bihar विधान परिषद की चौबीस सीटों के लिए भाजपा और जदयू में समझौता तय हो गया है। भाजपा तेरह और जदयू बारह सीटों के मान्य फॉर्मूले पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है। दोनों पार्टियों की आपसी समझ से बात आगे बढ़ी है। इस फॉर्मूले पर केवल भाजपा हाईकमान की मुहर लगना बाकी है, इसकी जल्द ही घोषणा कर दी जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने आगे ये भी कहा है कि जब तक जहां तक सहयोगी दलों को सीट बांटने की बात है तो इसका निर्णय जदयू और भाजपा के सीट बंटवारे के बाद ही होगा। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए जदयू की पहली सूची जारी। अगले महीने ही उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का आयोजन होने वाला है। हालांकि इस चुनाव को लेकर Bihar के सियासी गलियारे में भी सरगर्मी जारी है। यही कारण है कि Bihar के राजनीतिक दल भी इन दिनों उत्तर प्रदेश चुनाव में व्यस्त नजर आ रहे हैं। वहीं बीते दिन जदयू ने चुनाव के मद्देनजर अपने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कर दी है। मिली जानकारी के अनुसार पार्टी ने सौ प्रत्याशी उतारने की योजना बनाई है। इसके लिए छियालीस विधानसभा क्षेत्र की सूची जारी कर दी गई है। मंगलवार को पार्टी की तरफ से बीस प्रत्याशियों की पहली सूची जारी की गई। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि जदयू पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव केसी त्यागी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में चुनाव जदयू लड़ने जा रही है। अट्ठाईस जनवरी को सरकार के खिलाफ उतरेंगे पप्पू यादव। सरकार की नीतियों के खिलाफ जब विरोध की आंधी उठती है तो उसमें एक नाम पप्पू यादव का भी होता है। वहीं अब तो बात एनटीपीसी के छात्रों की है। ऐसे में उम्मीद यही थी कि पप्पू यादव मैदान में उतरेंगे जरूर, और ऐसा हुआ ही। इतना ही नहीं, पप्पू यादव ने तो इस बार सरकार को खुली चुनौती तक दे दी है। मिली जानकारी के अनुसार जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने RRB NTPC अभ्यर्थियों के परीक्षा परिणाम में कथित अनियमितता के विरोध में 28 जनवरी को patna में बड़ा विरोध प्रदर्शन करने की घोषणा की है। उन्होंने मंगलवार को सरकार को खुली चुनौती देते हुए कहा कि वे विद्यार्थियों और Bihar के हक में आवाज उठाते रहेंगे। 28 जनवरी को उन्होंने patna के राजेंद्र नगर टर्मिनल पर विरोध प्रदर्शन की घोषणा करते हुए कहा कि सरकार को जितनी पुलिस उतारनी है उतार ले, हम हर जुल्म के लिए तैयार है। इसके साथ ही केंद्र सरकार पर देश के युवाओं के साथ मजाक करने का आरोप भी लगाया है।
Bihar की जनता ने दिया तेजस्वी यादव को नकार। Bihar की राजनीति में इन दिनों आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। इसी कड़ी में बीते दिन नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को Bihar की जनता द्वारा नकारने की बात करते हुए जदयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने उन पर तंज कसा है। इसको लेकर उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव 2022 में ना तो जमीन पर दिख रहे और ना ही सोशल मीडिया पर। उन्हें अपने राजनीतिक कद का पता चल गया है। लालू यादव और तेजस्वी यादव को सबक मिल गया है। वो जानते हैं कि Bihar की जनता उन्हें नकार चुकी है, इसलिए तेजस्वी अब न सिर्फ Bihar से गायब है बल्कि ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी असक्रिय हो चुके हैं। वहीं चिराग पासवान की तरफ से Bihar में जंगल राज की बात कहे जाने पर उन्होंने कहा कि जो चिराग आज जंगल राज होने की बात कर रहे हैं, एक समय था जब जदयू सहित रामविलास पासवान उस दौर में लालू राज को आतंक राज कहते थे। 11 मार्च को झारखंड में पार्टी लॉन्च करेंगे सहनी। मुकेश सहनी का बगावती रवैया इन दिनों लगातार देखने को मिल रहा है। इसी बीच अब सहनी 11 मार्च को झारखंड में अपनी पार्टी लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसके बाद ही अब टीम लगातार झारखंड में लोकसभा की तैयारी में नजर आ रही है। इसको लेकर उन्होंने कहा कि वीआईपी पार्टी आज कर्पूरी ठाकुर के आदर्शों पर चलकर समाज में पिछड़ों, गरीबों, दलितों, आदिवासियों और अल्पसंख्यकों को उनका अधिकार और सम्मान दिलाने की लड़ाई लड़ रही है। वहीं इन दिनों Bihar में विधान परिषद चुनाव की खूब चर्चा हो रही है। इसको लेकर उन्होंने कहा कि सभी चौबीस सीटों पर उनके उम्मीदवारों के नाम तैयार हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। 1930 में ब्रिटिश शासन के अंतर्गत भारत में पहली बार स्वराज दिवस मनाया गया। 1931 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ब्रिटिश सरकार से बातचीत के लिए महात्मा गांधी को रिहा किया गया। उन्नीस सौ उनचास में भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ और इसे संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सौंपा गया। 1950 में अशोक स्तंभ को राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में अपनाया गया। उन्नीस सौ सत्तावन में जम्मू और कश्मीर के भारत की तरह ही के हिस्से को औपचारिक रूप से भारत का हिस्सा बनाया गया। उन्नीस सौ तिरसठ में माथे पर मुकुट जैसी कलगी और खूबसूरत पंखों वाले मोर को राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया। उन्नीस सौ बहत्तर में आज ही के दिन दिल्ली के इंडिया गेट पर राष्ट्रीय स्मारक अमर जवान ज्योति का अनावरण हुआ। उन्नीस सौ बयासी में पर्यटकों को रेल के सफर के दौरान शाही और विलासितापूर्ण अनुभव का आनंद दिलाने के लिए भारतीय रेल ने पैलेस ऑन व्हील सेवा की शुरुआत की। शेफाली वर्मा आईसीसी टी ट्वेंटी बल्लेबाजी रैंकिंग में पहुंची शीर्ष पर। भारत की युवा बल्लेबाज शेफाली वर्मा मंगलवार को आईसीसी महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय बल्लेबाजी रैंकिंग में एक स्थान के फायदे से दोबारा शीर्ष पर पहुंच गई है, जबकि उनके साथ ही सलामी बल्लेबाज स्मृति मंधाना एक स्थान के नुकसान से चौथे स्थान पर खिसक गई। ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी बेथ मूनी और मेग लेनिंग की रैंकिंग में क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर रही वो, और ऑस्ट्रेलिया की ही एलिसा हिली छठे स्थान पर रही। वहीं न्यूजीलैंड की दो खिलाड़ी शीर्ष दस में शामिल रही। भारत में दिखा इंस्टाग्राम सब्सक्रिप्शन फीचर। इंस्टाग्राम ने हाल ही में यूएस में कुछ कंटेंट क्रिएटर्स और इन्फ्लुएंसर्स के साथ पेड सब्सक्रिप्शन की टेस्टिंग शुरू की है, जिससे उन्हें अपने फॉलोअर्स से exclusive content, live video, stories के बदले में मासिक शुल्क लेने की अनुमति मिलती है, ताकि जब वो क्रिएटर्स के साथ बातचीत करते हैं तो यह दिखाया जा सके कि उन्होंने सब्सक्रिप्शन किया है। जबकि पेड सब्सक्रिप्शन फीचर केवल यूएस के कुछ कंटेंट क्रिएटर्स के लिए उपलब्ध है। ये फीचर अब भारत में लोकल करेंसी में कुछ कंटेंट क्रिएटर्स के सब्सक्रिप्शन के लिए प्राइसिंग लेवल्स के साथ देखा गया है।
अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव तेईस जनवरी को अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 25 जनवरी को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम छियालीस हजार सात सौ सत्तर रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम उनचास हजार तीन सौ बीस रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो चौसठ हजार नौ सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पांच दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर थे। Bihar राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज में सहायक प्राध्यापक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित। बीपीएससी की तरफ से विज्ञापन संख्या चौवालीस दो हजार बीस के तहत विज्ञान एवं प्रावैधिकी विभाग Bihar के तहत राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज में सहायक प्राध्यापक असैनिक इंजीनियरिंग के कुल तीन सौ छह पदों के लिए योग्य और इच्छुक अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसको लेकर ही Bihar लोक सेवा आयोग ने राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज में सहायक प्राध्यापक भर्ती परीक्षा के परिणाम की घोषणा बीते दिन कर दी है। परीक्षा के बाद मूल्यांकन में कुल सात सौ चालीस उम्मीदवारों को सफल पाया गया है, जिसके बाद ही अब बीपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों का अपना रिजल्ट आयोग की वेबसाइट W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot I N पर चेक कर सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इस भर्ती परीक्षा के लिए आयोग को कुल तीन हजार बयालीस आवेदन प्राप्त हुए थे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नेहा सिंह, कुंदन कुमार यादव, सौरभ कुमार, दिव्यांशु कुमारी, चंदन कुशवाहा, अभिमन्यु यादव, रणधीर कुमार, अमरजीत कुमार, दीपक राजपति कुमार, पूजा कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में Corona के मामलों में जारी उतार चढ़ाव के बीच क्या आप Corona से बचाव को लेकर जारी किए गए नियमों का पालन अभी भी कर रहे हैं या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।